घड़ी 24 मिनट या दो घड़ी 48 मिनट आप नियम ले लो 24 घंटे में एक घड़ी का नियम ले लो 24 मिनट का हमें ना परमार्त समझना है ना कल्यान ना मोक्ष ना भगवत प्राप्ति पर हमें चैन से जीना है इसलिए 24 मिनट नाम जब कर लो 24 गंटे बिलकुल छूट है 24 मिनट नाम जब कर लो थोड़ी शृद्धा बने तो अच्छा ना बने कोई बात नहीं हमारी प्रार्थना मान करके सुन कर लो आप देखो बहुत लोगों उसे मित्रता करते हैं उनकी बात मान कर घंटों उनके साथ तास खेलते हैं असी मजाग करते हैं अनिक रिडाएं करते हैं आप थोड़ी सी मित्रता हमसे भी कर लीजिए हम हाँ जूड़कर चरण बंदना करके आपके मंगल के लिए आपके परमसुक के लिए कहते हैं यदि आप चोविश मिनट हमारे करुणा निधान प्रिया प्रितम का नाम जब कर लिए फिर आप देख लेना परिणाम क्या होगा महामगल अगर एक घड़ी भी आपको ऐसा रुची नम वठे तो आधी घड़ी बारा मिनट चोविस घड़ी में बारा मिनट देदो हमारे प्रिभू के नाम के लिए ये माया का कुछ नहीं दिगाड़ पाए एक नाम त्रेलो कहीं का रहे है जो नलेई सो जन्म ही आ रहे है हमारे प्रिभू बहुत क्रपाल राई के सम्भजन को मानत मेरुशन प्रार्थना मान लीजिये नहीं तो बच्टाओगे कोई तुम्हारा न रिष्टेदार है ना यहां तुम्हारा कोई मित्र है ना यहां तुम्हारा कोई शत्रु है तुम केवल कमाने आये हो इस म्रत्य लोक में भगवन नाम रूपी धन पर ठगों ने तुम्हें भ्रमित करके मनों रण्यन में फशा दिया काम कुरुध की किरिडाएं यह हमारा नास करती है हम जानने ही पाते हैं यह मन बुद्धी ठग का काम हमारे साथ कर रहे है निश्काम हो करके छमावान वन करके नाम जब करते हुए जो हमें परंपद की प्राप्ती का यह उश्वर मिला हम काम कुरुधाद से युद्ध हो करके अपने जीवन को नस्ट कर रहे हैं पर शुद्ध हरदय ना होने के कारण यह बातें आपको शमझ में नहीं आते हैं इसलिए प्रार्थनार है किसी की तो मान ले ऐसा तो नहीं कहरें कि आप आठ घंटे पदमास्तन लगा के बैठें 24 मिनट मात्र पचीशवाना बैठें 24 मिनट आप एक नियम ले लो